वाहि गुरु जी का खालसा वाहि गुरु जी की फते हैं मैं भुपिंदर सिंग भाई खेल कड़िये शबस सक्ची टकसाल दी इसकड़ी विच असी जिकर कर रहे हैं तथा कथित्व विद्वानावलों श्री गुरु गरंत सही दी वडियाई वीच खड़े कीते गए शंक्यादा श्री गरंत सही दी वडियाई वीच पगत बाणी दा अपना स्थान है सारे संसार्च एही एक तरम ग्रंथ है जो जातां तरमा पौगौलिक सीमामात उपर उठके अकाल पुरतनाल जुड़े महापुर्खा दे ब्रह्म बोला नो एक थाते बराबरताई नाल रखदा है उन्हा दी बाणी नो सरफ सांजे गुरू दा दरजा देंदा है परसोस आपने आपनों विद्वान कहन वाले कई लोकाने जो आपने आपनों सि interven महानता नो शुटियाओन वाले ऐसे कम कीते उस विच दरज भाणी के जो शंके खड़े कीते आम संगत दी सरदा नो हमेशा हमेशा लई तोड देन दी कोजी चाल चली बेद्वी दी इंतिहां कीती की हन ए शंके अते ए किवे बेबुनियार हन इसी दा जिकर है इस वीडियो विच जिनानू वीडियो आखीर तक देख के ही समझिया जा सकता है श्रीकुल गंच सहब देविच पगत बानी बारे जो शंके खड़े कीते गए उख कुछ इस तरह दे हन इतना ए किहा गया कि श्रीकुल गंच सहब देविच पगता दे नाम ते दर्ज बानी पगता दी है ही नहीं इतना गुरु सहब ने आप पगता दे नाम ते लिखी दूजा पगत बानी गुरु अर्जन सहब जी दी शहीदी दे बाद आज बीड़ दर्ज कीती गई तीजा पगत बानी गुरुमत नाल मेल नहीं खांदी जिमे की पगत नाम देव जी दे कई शबद मूर्ती पूजा दे हक विच हन कभीर जी दे कई शबद पनायाम अते योग अभ्यास दे हक विच हन बाबा फरीज जी दे शबद दस दे हन की ओ पुठे लटक के तब करया कर दे सन अते उन्हा अपने पल्ले काठ दी रोटी बननी होई सी इसे तरह ते कभीर जी दा आपनी मोटी नूँ गुसे होके एक हना अब तुमरी पर तीतन होई अते पगत नाम देजी दा विगारे फड़या जाना एह सब गुर्मत विरोधी गल्ला हन कि तो हनु नहीं लगदा कि एक गल्ला हर एक नानक नाम लेवा दे दिल नूँ चक चोड़ दें दिया हन उस गुरू दी वडियाई ते ही शंके खड़े कर दें दिया हन साधारन सिक सोची पैजानदा है कि जे एक गल्ला सच हन ता कि गुरू गर्ण सहेब विच दर्ज बानी वी पर उसे योग नहीं कहड़ी सच्ची है ते कहड़ी कच्ची एह निरना किमे किता जावे जे गुरू गर्ण सहेब विच वी आपा विरोधी गल्ला हन ता असल गुर्मत से धान्त की है उसदा सच की है वगएरा वगएरा पहली गल्ता समझ लेनी चाहिए है कि एह सारे सवाल निराधार हन महद शंके हन गलत हन इना नू साबत करन ले जो भी तथ इना शंकेया नू पेश करन वाले तथा कथित विद्वाना ने रखे जा तर्क पेश की ते ओ सारे ही मन घरंत हन ओ ना ततथा ते अते ना ही गुर्बानी दी कसोटी ते ही खरे उतर दे हन ए असी इस वीडियो विच अगे साबत करांगे दूजा ए कि इस तरा दे शंकेया खड़े करन वाले ता मकसद ही ये है एक ता गुरु गरंच सहेब दी सरप्रवानता वाले कारना नूही मुका दिता जावे अते दूजा सिख्खा विच दो चित्ती पैदा की थी जावे पठकणा वदे उना दी गुरु प्रती शर्धा मुक जाए ओपा में मूर्ती बना के मत्थे टेकी जान पर बानी तो टुट जान बानी मताबक जीवन जीवना छड़ देन इस तरह असल इरादा चड़ी कलावाले सिख्वेग रूप वापस उसे करम कांडी चिकड़ विच सुट लैन दा है आओ हुण इना शंकियां ते चर्चा कर दे हां एक ताए कि श्रीग उरंद साहिब देविच दर्ज पगत बानी पगता भी है जान नहीं की ए गुरु साहिब ने आप पगता ने नाम ते लिखी अते दूजा ए कि पगत बानी गुरु अर्जित साहिब जीदी शहीवी मगरों आज बीड देविच दर्ज कीती गई कि श्रीग उरंद साहिब देविच दर्ज पगत बानी पगता नी नहीं है ए ताए गुरु साहिब ने आप पगता ने नाम ते लिखी ए विचार है उन्नीवी सदी दे सिख पंथ दे एक विद्वान पंडित तारा सिंग नरोतम ना इस निर्मले संपरदाई दे नाल संबंधत सन महराजा पट्यारा नरिंदर सिंग दे च्छत चाया हेट देंदे सन गहर तलब है कि पंड़त तारा सिंग में एतना लिख दिता पर आपने इस विचार दे प्रती कोई प्रमान नहीं दिता वैसे भी आपनी विद्वता ते गुमान रखने वाले नू लगदा है कि वो जो भी कहेगा जान लिखेगा वो सच ही समझा जावेगा शायद इसे पुले के इस लिखत बाबत उना कोई तर्क नहीं दिता पर सच दिक असोटी ते एक गल बिलकुल ही अधार हीन साबत होंदी है पहली गल एक कि किसे दे ना ते रचना लिखनी इखलाकी जुर्म है कि गुरु साहिब ऐसा कर सक दे सन जे नहीं तांकि पंडित तारा सिंग वे एक विचार गुरु साहिब ते इखलाकी दोश लगा रहे हैं वैसे भी गुरु साहिब नू की लोड सी की दूर दुराडे रह रहे पगतां जा उना तो पहला संसारक यात्रा पूरी कर चुके पगतां दे ना ते बाणी लिख दे हुन बाणी भी अंदर ली गवाही दे अधार ते देख दे हैं कबीर जी अते फरीज जी दे कई शलोकां दे ख्याला नू पक्के करन वाले तीजे ये पाटशा गुरु अमर्दास जी ने भी कई शबर लिखे हैं जिनानू गुरु अर्जन देव जी ने श्री गुरु गर्ण साहब दी संपादना दे समय नालो नाल दर्ज कीता है जो एता साबत कर दे हैं कि कबीर जी अते फरीज जी दी बाणी गुरु अर्दन देव जी तो पहला वाले गुरु साहबाना दे पास मौजूद सी अते एह तक पंड़त तारा सिंग दे दावे नू बिलकुल ही गलत साबत कर दे की पगजबानी गुरु अर्जन साहब दी शहीदी दे पिछों आग बीर दे विश दर्ज कीती गई प्रोफेसर साहब सिंग जी ने इस दावे दावी खंडन कीता है सवाल पैदा होंदा है कि एक किसने दर्ज कीती किमे दर्ज कीती उस वक्त क्योंकि बीर दा प्रकाश्री हर्मंदर साहब विश होंदा सी की इत्थों बीर नू लांभे लेके गए सी इना सवाला नू शांत करन लई एक साखी कड़ी गई अते संक्ता देविच परचारी गई ओ केड़ी साखी सी पहला सुनो इस साखी फिर करांगे इस दी परचोल अते सामने रखांगे इस साखी दा असल सच साखी इस तरह है पंचम गुरुजी शहादत पागे सन अते पोथी साहेब नू शाही हुकम दे अनसार जब्त करार देता गया पोथी साहेब दा पढ़ना अते परचार करना कानून दे विरुध ठहरा देता गया पिठी चंद अते इस दे साथी अत्वा गुरु का अर्दे छेके होए एही ता चहुंदे सन ओ चंगा मौका जान के बाच्शा जहांगीर दे पास कश्मीर चले जाके सारी पोजीशन जहर कर देती कि गुरु अर्दिन साहेब दा साहेब जादा श्री गुरु हर गोबिन आ जारी कर रहे हैं एह भी दस्या कि ओ बड़ा योधा है आपने प्योधी तरह ते शांती दा उपासक नहीं सगो मुगाबला करन वाला है गुरु दे सिखा दे अंदर बहुत जोश है ओ बगावत करके बाश्चाह दे तक ते हमला करन दी साजिश्क रच रहे हैं असी तेरे पास इस वास्ते आये हां कि तू ओ पोथी सानू दे दे असी उस विच इसलामी शरा अते हिंदू मर्द नाल संबंतत शवत पा दे आंगे ते सिखां विच प्रपगंडा कर दे आंगे कि बाश्चाह ने पोथी साहब ते पाबंदी हटा दिती है नाल ही शहादत दा कारण बाश्चाह तो हटा के चंदू वाली कड़े होए कि से ते ही उच्छा लागी जहांगीर प्रफी चंद दे वफद नाल सहमत हो गया उसने पोथी साहब प्रफी चंद दो सौब दिती इस तरह उक्त पैक्ट जहांगीर अते प्रफीय दी पार्टी दे नाल होया इस समा खाल होर कच्छी है बाणी दी उलंगना करके हमेशा वास्ते गुर्बाणी नू मिलगोभा बाणी बना देता गया इह वर्तारा सोला सो बाट तो चौठ बिकर्मी अर्था सन सोला सो च्छे तो सोला सो अच्छ दे विचकार वर्तिया एह सब कुछ पिठीय दे आपनी दुकान र कि पिर्थिये दी पार्टी नू हकूमत वलनों कोई तकलीफा नहीं मिलिया जद की गुरूदे सिक तकलीफा पो गद्दे रहे पिर्थी चंद वलनों पाई गई गडबर्त नू दूर करन लई ही शिरीगु दशमेश जी ने पाई मनी सिंगी पासों दोबारा निरोल गुर कि जो दस्या गया है ओ एह कि जहांगीर ने पोथी साहथे पाठ ते पाबंदी ला दिती सी आर बीड नू श्री हरंदर सहे विच्चों चुकवा के आपने कबजे विच कर लेया सी एह कि बाबा पिठी चंद ने एह बीड जहांगीर तों वापस लेके इस विच पगता भी बाणी दर्ज कर देती सी कि प्रिची चंद ने एक सिख कौम विच प्रपोगंडा की था कि बाद्शा ने पोथी साहथे पाबंदी हटा देती पर इस साखी विच जो नहीं दस्या गया ओ एह साखी एह ता दस्दी है कि हरमंदर सहे वाली बीड जहांगीर ने जब्द की थ फिर उसनूं बाबा पिठी चंद नों मिलावट करण लई देती एह भी कहलवा दकता कि बाद्शाह ने पाबंदी हटा दुदी पर इस साखी ए नहीं दस्दी कि बीड सहे श्री हरमंदर सहे नों चुक्की कि में गई मिलावट करण दे उपरंद बाबा पिठी चंद वालन जी जो शुरूतों ही ग्रंथी रहे सन लगातार आज बीड तों पाठ कर दे रहे कि उन्हानू पता ही नहीं लगया कि वापस आई बीड दे विच हेरा फेरी होई है जां वाधू लिखत पाद इत्ती गई है एही नहीं इस आज बीड नू लिखन वाले पाई गुर्दास जी बीड जब्द करंदी उसने कोई गल नहीं लिखी सचाई एही है कि गुरु अर्जन साहिब जी दी श्रीरत मौजूदगी विच ही बीड साहिब दे कई उतारे करवा के बाणी ले परचार करन वास्ते दूर दुराडे पे ज़े जा चुके से पर एह साखी एह नहीं दस दी कि जहांगीर ने सिर्फ श्री हर्मंदर साहिब वाली बीड नो ही जब्द कीता जहां सारे उतारे भी जब्द कर ले से स्थ तर अमनों मुकान ले सारिया बीड़ा नों जब्द करना जरूरी सी सिर्फ इकल्ई बीड दे जब्द करन नाल बाणी दा परचार होर थामा तो नहीं रुख सगदा सी ते सारिया बीड़ा दा जब्द होना सिख कौण वास्ते परलो दे समान सी फिर सवाल उही पैदा होंदा है कि साड़ा इतिहास इनने वड़े पे आनक पानेदा किते जिकर क्यों नहीं करदा मतलब साफ है कि साखी मन करंत है चूठी है फिर भी जेकर एं मन लेया जावे कि जहांगीर ने आद बीड नू जब्ट कर लेया सी एवी मन लेये कि बाबा पिठी चन्ने जहांगीर पासों बीड वापस लेके इस विच पगता आदिक दी बाणी दर्ज कर देती सी पर जे सिर्फ हरमंदर साहिब वाली बीड ही जब्त होई सी तां बाबा पिठी चन्ने पगता दी बाणी सिर्फ इसे बीड विच ही दर्ज कीती होनी है बाकी उतारेयां विच पगत बाणी आदिक के में आ पहुंची लेकिन जे मकसद सिख विचार तारा वो खतम करंदा सी एक पासे सिखा दे जोस नु ठंडा करंदा सी दूजे पासे सिख कौम विच हिंदू मत अते इसलाम फैलाना सी इसलिए जिए वी मन लईए कि सारियां बीड़ा ही जब्त हो गई या सन अते पिठी चन्ने सबना विच ही पगत बाणी दर्ज करवा दिती सी जहांगीर्दे हाक्विक प्रोपोगंडा करंड़ वास्ते पिठी चन्ने एस सब बीड़ा असल टिकानियां ते वापस भी पे जितियां होन। तामी सवाल उत्थे ही खड़ा है कि किद्रे भी किसे नु पता ही नहीं लग गया कि बाणी विच एन्नी मिलावट होई है एन्नी वड़ी कटना इतिहास विच दर्ज होनों की में रह गई मिलावट विच शंके करनवालियां दा तर्क है कि बाबा पिठी चन्ने मिलावट बड़े ही व्योंत बद टांग नाल कीती गुरुगरंद सहे विच बाणी दी तर्टीब दा हवाला देंदे हुए उन्ना दा तर्क है कि छापे दी बीड विच हरे पाग विच पहला शबत अश्चपदियां छंत अते वारा हूं एह तर्टीब नेमन सार हूं पहला महला पहला फिर तीजा चौथा अते पंजवा है कई वारा दे खतम होंते लफ्ज सुध जा सुध कीचे आउंदा है इस दे बाद पगत बाणी दर्ज है जिस दी गिंटी वी वक्री है इस तो लावा पगत बाणी विच किसे गुरु सहे बलनों सुध कीचे दी आग्या नहीं दिती गई है साखी कार दे इस दा कारण भी स्पस्ट कीता है कि सद्गरु जी दे शब्दा दे विचकार का पगता दे शबद दर्ज भी नहीं सन हो सकते क्योंकि गुरु सहेब ने सब शब्दा दी गिंटी भी नारो नार लिखी होई है गिंटी विच फरक पयां जा हिंद से कटेयां प्रथी चंदा पाज उगर जाना सी इसे तरह वारा दे अंदर भी पगता दे शबद लुकाए नहीं जा सकते क्योंकि वारा दा हन ही श्लोक अते पौणियां सो पिछी चंद ने स्यानप तो कम लेंदे हुए पगता दे सारे शबद ते श्लोक गुरू महराज जी दी बानी दे अखीर विच दर्ज कीते साखी कार एवी तर्ग दे हन की हो सकता है की बाबा बुढधा जी अते पाई गुर्दास जी अते होर सजणाने जिना दे पास बीर दे उतारे सन वारा तो अगां बाकी दे पत्रे खोल के ही ना देखे हों ते इस वास्ते मिलावट दा उना नो पता ही नहीं लगया इना तरका नो निराधार साबत कर दे हन बाणी दे परमान अते साखी कारणिया आपनिया ही दलीला उसे नो गलत साबत कर दे हम जिजे बाबा पिठी चंद ने पगत भाणी गुरू महराज दी भाणी दे अखीर विच दर्ज कीती तां गुरू अमरदास जीदा एक शलोक फरीज जीदे शलोकां विच किने आ गया किमें पैरो रागविक महला पंजमा ते पन्ना जारा सो चटी ते कबीर जीदा शलोक है किमें गुजरी की वार महला तीजा पन्ना पन्सो अठ बिहागडा की वार महला चोथा पन्ना पन्सो अर्ताली अते रामकली की वार महला तीजा पेज नौसो संताली विच गुरू सह पाई गुर्दास जी दे काशी आउन तो पहला ही पगत रचना पंजाब अंदर आगई तीजे पाट्षा दे नोट जाहर कर दे हन कि पगत रचना उत्ते तीजे गुरु जी ने टीका टिपनी करके नोट देते ये नोट हुन भी महला तीजा दे सिरले खेठा मिल दे हन साखी कार फरीज जी दे शलोका ना जिकर कर दे होई दस दे हन कि मौजूदा बीड विच फरीज जी दे चार शबत अते एक सो तीश लोक हन कईया शलोकां पर तीजे अते पंज्वे गुरु जी वलनों नोट भी कि गुरु साहबान ने पगतांटे सिद्धांटनू कमजोर अते उना समझया है सद्गुरु जी दे जिनाश शलोकां बारे साखी कार जिकर करदा है उत्तिन किसंदे है एक ओ जिना विच लफ्ज नानक अंदा है दूजे ओ जिना विच लफ्ज फरीद मिलदा है अते तीज जिना विच कोई भी नाम नहीं तीजे किसंदा एक शलोक है दाती साहब संदियां क्या चल्लै तिसनाल एक जगंदे ना लहन एक ना सुत्या दे उठाल एक शलोक फरीजी दे शलोकां दे नाल शलोक नंबर 113 ते दर्ग है पर इस विच किसे रशनाकारदा नाम नहीं हलांकि इही शलोक पेज नंबर 83 ते श्री राग की वार महला चौथा दे विच भी दर्ग है उत्थे इस उपर शलोक महला पहला भी दित्ता होया है जिस्तों साबित हो जन्दा है कि इह शलोक श्री गुरु नानक देवजी महराज का है खैट इत्थे असी पहलियां दो किसमा दे शलोकां उत्ते ही विचार करनी है जिना विच लवज नानक होंदा है जहां लवज फरीद मिल्दा है इस लोक सिर्फ फरीद जी अते कबीर जी दे शलोकां विच की दर्जान गुरु गर्ण सहे विच होर किते नहीं पहला असी दूजी के समदे शलोकां विच्चों नमूने वज्जों एक शलोक लेंदे हैं जिना विच लवज नानक मिल्दा है जिवे की काय पटोला पार्ती कम लड़ी पहरे नानक करही बैठियां सह में रहे जे नियत रास करे यह शलोक श्री गुरु अमर्दास जी महला की ज़्यादा है जो फरीज जी दे शलोका नाल पन्ना नमबर तेरा सो तिरासी उत्ते एक सो चार नमबर शलोक वज्जों दर्ज है अत यह है फरीज जी दे शलोकां दे संबंदे विच ही जिकर योग है कि फरीज जी दे शलोक श्री गुरु गुरंदास जी दे अखीर ले पन्ना विच तेरा सो सततर तों तेरा सो च्रासी तक कुल एक सो तीश लोक है सवाल पैदा होंदा है कि जेकर बाबा पिथी चन्ने पगट बाणी बीणा दी अखीर ते दर्ज करवाई तां गुरु अमर दास जी दा एश लोक इत्थे फरीज जी दी बाणी विच की में आ गया कि उन्हा मिलावट करन लई पिच्छों बीड विच्छों लेया जे हां तक कित्थों अते किने की उस थानों मिटा के पगतान दे शलोक विच लेयांदा गया जित्थों मिटाया गया है कि उत्थे कोई हर्ताल बज्जी है जा स्याही फेरी गई है पर उस असल थान तो हटाऊं दी लोड ही क्यों पई जे इस लोग फरीज जी दे किसे ख्याल नूँ खंडन करन वास्ते है ताम बाबा पठी चलने खंडन क्यों करना सी उना तो सगो को लेखे बधूने सन गोर तलब है कि पूरे गुरुगन सहे दे विच पीजे पार्शादा इस लोग पहला किधरे भी नहीं आया ना ही अजे तक कोई वी ऐसी लिष्टी बीडवे खरनू आई है जिस विच एश लोग सत्गुरु जी दी आपनी बाने विच ही दर्ज होया हुए मतलब साफ है कि इस शलोग का फरीज जी दे शलोग विच दर्ज होना गुरु अर्दिन देव जी दी संपादना करके है ना कि किसे मिलावट करके इही सच पहली किसम दे गुरु साहिब दे उना शलोका बारे वी है जिनादे नाल नानक लफ्ज भी है अते उपर महला पहला तीजा चौथा जब पंजवा भी जित्ता गया है क्योंकि एह शलोक फरीज जीदे विचारानू होर वी स्पस्ट करन लई लिखे गए हैं इसे लई फरीज जीदे शलोका वी दर्ज की तेग लगबग मिल दे जुल्दे एही शलोक पहला वी श्री गुरंस साहिब दे वी दर्ज हन एह पंचम पाठ्शाह दा संपाद की कमाल पहलता है ही नाल ही एच शलोक एह भी साबत कर दे हन कि पगतादी बाणी गुरु अमरदास जीदे पास मौजूद सी क्योंकि ओ परतक तौरते फरीज जीदे नाम वर्त रहे हैं हुन दूजा अधारन लेने हां एक शबद है पन्दा नंबर ग्यारा सचती ते पैरो राग विच महला पन्जवा कर पहलादा तीजा शबद इसलियां अखीर लियां तो काएउ हन कहो कबीर एक याव खाना गुर पीर मिल खुद खसम पछाना जाहिर है पैरो महला पन्जव दाए शबत गरू अरजन सहब जीदा है पर इत्थे गरू अरजन सहब ने लफज नानक दी था कबीर वरतिया है क्यों वरतिया एव ख़राविशा है पर इस तो दो गल्रा साबत हों दिया हन। ओ ओ ए कि गुरु अर्जन साहब कबीर जीदे संबंद विज कोई आख रहे हैं अत्य गल्ट तदे ही हो सकती है जे उना कबीर जीदी बाणी स्विकार कीती होई होई उन्जवी जेकर आपां बाने दी तर्टीब देह देहां तक किसे तरादी कोई छेड़ चार साबत नहीं हो जी शुरू कर देहां पन्ना नंबर ग्यारा सो पच्चीतों पन्ना नंबर ग्यारा सो सताई दी अखीर विच अखीरला अंक है अठ इत्थों तक पैरो राग विच अठ शबद गुरू नानक साहिब देहन पन्ना नंबर ग्यारा सो तेती दे अखीर विच है अंक एक्की एक्की शबद गुरू अमर दास जी देहन पन्ना नंबर ग्यारा सो पैंती दे तीजे शबद दा अखीर विच है सत शबद गुरू राम दास जी देहन पन्ना नंबर दे मुताबक ए सत्वंजा शबत इस तरह हना कार एक दे तेरा कार दो दे तरताली कार तिन दा एक शबत इत्थे अखीर वीच सारे गुरू व्यक्तियां दे शब्दा दा जोड फिर दरसाया गया है महला पहला दे अठ, महला तीजा दे एकी, महला चौथा दे सत्वंजा इना सारेया दा कुल जोड बनता है किरानवे सवाल पैदा होंदा है कि जे कर पगत बाणी बावा पिठी चंदे दर्ज कीती ता कबीर जीदा इस शबत इत्थे गुरू साहर दे शब्दा दे विच किमी दर्ज है जे कोई कोशिश भी करेगा तांग गिंटी दे अखीर ले अंक चिरानवे नाल छेड़ चाल करनी पवेगी निरा ए एक अल्ला अंक नहीं इस शबत तो लेके अखीर तक सारे ही अंक तोड़ने पैण के पर किसे भी बीड विच इह गल नहीं मिल दी सिद्धी गल है कि पगतवानी बाबा पिठी चन ने जहां किसे होर ने गुरु अर्जन साहिब जी तो पिछों दर्ज नहीं कीती सत्गुरु जी आप ही दर्ज कर गए सन एक होर प्रमान लेंदे हां गुरु ग्रंच सहेब विच बाई वारा हन जिना विच दो ऐसीया हन जिना निया पौडियां दे नाल कोई भी शलोक नहीं सत्ते बलवंड दी वार अते बसंद की वार महला पजवा बाकी वी वारां दी हर एक पौडिये नाल कट तों कट दो शलोक दर्ज हन किते एक थांते भी इस नियम्दा उलंगर नहीं होया आपा इते तिन वारां ते नजर मार दे हम गुजरी की वार महला तीजा बिहागडा की वार महला चौथा अते रामकली की वार महला तीजा इना वारां दे अखीर ते लफज सुद दर्ज है साखी कार भी मंदा है कि जित्थे सुद जा सुद कीचे लिख्या है उत्थे तक बाणी गुरु अर्जिन साहिब ने आप दर्ज कीती हुन लो गुजडी की वार महला तीजा इस दियां बाई पाउडिया हन हर एक पाउडी दियां पांच पांच तुका हन ते सब तुकादा आकार भी एको जिहा है सारी वार विच बड़ी ही सुन्दर समानता है हर एक पौडी दे नाल दो दो श्लोग हन ते श्लोग भी सारे ही महला तीजा दे हन पर हुन वेखो पौडी नमबर चार इस दे नाल पहला श्लोग कबीर जीदा है ते दूजा गुरु अमर्दास जीदा वार दी एक सुर्ता नमोख रख देया ये नहीं हो सकदा कि सत्गुरु जी इस पौडी दे नाल सिर्फ एक श्लोग ही दर्ज कर दे किसे भी वार विच ऐसी गल नहीं मिल दी जे साखी कार दी एक गल सही हों दी कि पगता दी बाणी बाणी बाबा पिठी चन्ने दर्ज कीती है ता ए श्लोग इत्थे किवें दर्ज हो गया खाली था कोई है नहीं जित्थे दर्ज कीता जा सकदा वार दी एक सुर्ता बरकरार है इत्थे भी हर एक पौडी जे नाल दो दो श्लोग हन बाहर हार्शी उत्ते भी कोई श्लोक कुछ दर्ज नहीं है जे हार्शी उत्ते दर्ज कर दे ता मिलावर्दा पेर खुल जाना सी बाकी श्लोका मांग ही पहला ही थांसिर्टे दर्ज है इत्तों एकल साथ सिद्ध होगी कि एक श्लोक गुरु अरजन सहर जी ने आप ही दर्ज कीता सी इसे तरह देखो विहागडे दी वार महला चौथा दी पौडी नंबर सतारा देनाल पहला श्लोक कि एक गुरु अरजन सहर जी ने आप ही दर्ज कीता है रामकली की वार महला तीजा दी पौडी नमबर दो भी इसे नतीजेते अपड़ भी है इस दे नाल दा पहला स्लोग भी कबीर जीदा ही है इना सारे तथादे अधार ते हैं बिलकुल साफ है कि साखी कार दी साखी मन घरंत है चूटी है इस कहानी दा कोई अधार नहीं है ना ही पगता दी बानी पट्टाने सवये सत्ते बलवन दीवार बाबा पिठी चंद जा किसे होर ने गुरू अरजिन साहेब जी दी शहीदी दे पिछों दर्ज कीती इस आधार ते इस विच किते शक दी गुंजाइश नहीं रहंदी कि पगत बानी गुरू अरजिन साहेब जी ने आपने हथी दर्ज कीती इत्थे मुण इह द्रिड करोना जरूरी है कि पगत बानी अते गुरू बानी दा आशा पूरन तोर ते मिलदा है श्री गुरू गंज साहेब जी दर्ज पगतादा कोई वी शबद मूर्ती पूजा अवतारवाद प्रनायाम जां योगा भ्यास दे हक विच नहीं है नहीं किसे वी पगतने ठाकर पूजा बीठल पूजा आदिक्तों परमातमादी प्राप्ती नु मन्या है इना बारे पाएगे पुलेख्या नूवी असी अगलियां वीडियो देविच स्पष्ट करांगे इसे नाल देव जाजत वीडियो देखन सुन लई आप सब दाता नवाद खुश रहो आबाद रहो पाओ गुरू वन लो बक्षी होई फतह दी सांज वाहि गुरू जी का खालसा वाहि गुरू जी की फतह गुर्बानी विचारदा एह प्रोग्राम प्रोफेसर साहिब सिंग दे गुर्बानी व्याकरण के आधारत रचना श्रीगु गरंस सहेब दरपण नो ही आधार बणा के त्यार कीता गया है मकसद है गुर्बानी विचार के आपने जीवन नो सच ते तालरणगा